दोस्तो कभी आप अनाताश्रम हो के आये हो कभी जिन्दगी में अगर समय मिले तो एक बार जरूर अनाताश्रम हो के आना और देखना कि वो छोटे बच्चे विदाउट पैरेंट्स अपनी जिन्दगी किस तरह से गुजार रहे हैं दोस्तो आप बहुत खुश किसमत हो कि आपके लाइफ में आपको पैरेंट्स मिले है और आपके उपर बहुत अच्छे संसकर हो है कि जिसकी बदलत आज आप एक बहतरीन इंसान हो दोस्तों आपके पैरेंट्स ने जो आपके उपर संसकार किये है या फिर उन्होंने जो भी आपके लिए काम किया है वो शायद ही दूसरा कोई इंसान कर सकता है लेकिन आपके माता-पिता की जगा कोई दूसरा इंसान बिलकुल नहीं ले सकता और याद रखिएगा दोस्तो आप अपके माता-पिता के जो एहसान है वो जिन्दगी बर भुला नहीं सकते सो जाईए अपने माता-पिता को अपने गले से लगाईए और उनको थैंक्यू कहिए अगर आपके माता-पिता इस वक्त आपके साथ नहीं है तो दिल से दोस्तो दिल से मन में उनकी एक तस्वीर लाइए और मनी मन उनको थैंक्यू कहिएगा थैंक्यू, थैंक्यू सो मच्छ देखिएगा कही समय ना निकल जाए सबका मंगल हो, सबका कल्या हो